हालो स्टुडेंट गुड मोर्निंग मैं आपनों की टीचर साल नायादू की भी रैकेडमी ओर्लाइन क्लासेज आज हम लोग पढ़ेंगे फील इन दा ब्लैक्स फील इन दा ब्लैक्स हमें क्या करना है फील करना है देखिए यहां पर जो डॉट डॉट दिये हैं जो खाली जगा छोड़ें यहां क्या करना है यहां पर फील करके वर्ट को पूरा करना है देखिए यहां पर क्या है ए और अल है तो हम क्या करेंगे इन जो तीनों डॉट है इन तीनो जगवहों को कोई वर्ड. लिकर कोई भी वर्ड लिकर complete करना है देखें, जैसे यहाँ पर है A, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? देखें, A है यहाँ पर लिखेंगे हम P फिर यहाँ पर क्या लिखेंगे? P, उसके बाद लिखेंगे? Sorry देखें उसके बाद यहाँ लिखेंगे? E, तो क्या होसैगा? A, डवल पि, दाए E, यहाँ होसैगा? Apple उसके बाद यहाँ पर देखेंगे? E है, फिर E है उसके बाद X है, उसके बाद T है तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? देखे, यहां पर भी लिखेंगे E, sorry L, उसके बाद लिखेंगे P, उसके बाद लिखेंगे A, उसके बाद लिखेंगे N अब देखे, यह क्या हो गया, E, L, E, P, H, A, N, T, तो क्या हो जाएगा, क्या हो गया, All transparent आप देखे, यहां पर M, यहां पर है G, और यहां पर है O, तो हम यहां पर क्या क्या हो गया, जो यह complete के एक word बन जाएगे देखे, लिखेंगे यहां पर M है उसके बाद लिखेंगे A, उसके बाद लिखेंगे N तो क्या हो गया? M, A, N, G, O क्या हो गया? Mango अब देखें यहां पर P, यहां पर है Double R, उसके वाद है T तो यहां पर क्या लिखेंगे? देखें, P यहां पर लिखेंगे A Double R है, उसका जियां लिखेंगे O T है, अब क्या होज़ेगा यह? P, A, Double R, O, T Parrot क्या हो जागा? Parrot आप देखें, यहां पर है Q तो यहां पर क्या लिखेंगे? हम U लिखतेंगे उसके बाद यहां पर Double E है उसके बाद N लिखतेंगे क्या हो गया? Q, U, Double E, N क्या हो जागा? Q आप देखें, यहां पर R है, E है तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे देखें यहाँ पर लिखेंगे O, यहाँ पर लिखेंगे S तो क्या हो जाएगा? R, O, S, E क्या हो गया? रोज तो देखें यहाँ पर यह कौन सा वर्ड मेंना? Apple, Elephant, Mango, Parrot, Q, रोज Apple means safe, Elephant means healthy, Mango means arm, Parrot means tota Q means rani, Rose means gula तो बच्चों यह वर और देखिए Field in the black हम क्या किया है? Field किया Cat field के देखें, जो खाली जगा था, उसे हम लोग क्या किया है? उसे complete करके एक वर्ड बनाए है तो कौन सा वर्ड बनाए है? यहाँ पर cat field किया है? यहाँ पर लिखेंगे है उसके आज यहाँ खाली जगा था तो e लिखेंगे है तो यह फिर उसके बाद e कौन सा वर्ड बना? apple बन गया क्या बन गया? apple a, double, p, l, e क्या हो गया? apple उसके बाद यहाँ पर देखें क्या क्या लिखें हम लोग? l लिखेंगे हैं p लिखेंगे हैं और a लिखेंगे हैं तो उसके बाद इसको परएं e, l, e, p, h, a, n, t elephant उसके बाद यहाँ पर अब देखेंगे यहाँ पर a लिखेंगे हैं और यहाँ पर o लिखेंगे हैं तो यहाँ पर देखेंगे हैं डेबल आर, ओ, टी, क्या हो गया, पैरोट, अब यहां पर देखिए, यहां पर क्या लिखे थे, यू लिखे थे, और अन लिखे थे, तो देखिए, क्या हो गया, क्या हो गया, क्यूइ, अब देखिए, आर, यहां पर हम क्या लिखे है, ओ लिखे है, और एस लिखे है, तो जै A-P-P-L-E, April, E-L-E-P-H-A-N-T, Elephant, M-A-N-G-O, Mango, P-A-R-O-T, Parrot, Q-U-E-N, Cune, R-O-S-E, रोज, Apple means, Shade, Elephant means, Hearty, Mango means, Arm, Parrot means, T-O-T, Q-U-E, R-O-S-E, गुलाब, तो बच्चो, आज हम लोगों ने, क्या पढ़ा, Feeling the Black, तो बच्चो, आप लोग भी ऐसे ही पढ़िएगा, और आप लोग और भी वर्ट देंगे, जो आप लोग लिख कर वर्क देजिएगा, और वीडिय उसे देखकर पढ़िएगा, तो बच्चो, आज के लिए वसे इतना है जुनेवाइगा,